My name is Alisha Gupta. आज हम पढ़ेंगे साइंस का chapter number one matter in our surroundings. मैं आपको पैराग्राफ वाइज समझाती जाऊंगी, आपको ये फिर बाद में वीडियो के देखने के बाद, उसे समझने के बाद आपको ये सेल्फ रीड करना है। इस पैराग्राफ में है, सबसे पहला जो पैराग्राफ है उसका, उसमें बताया गया कि मैटर क्या है, what is matter. तो मैटर जितनी भी हमारी मटीरियलिस्टिक चीज़ें हैं ना हमारे यूनिवर्स में, जितना भी मटेरियल है जो भी है, वो सब की सब क्या हमारे एक मैटर है। देखो, everything in this universe made up of material which scientist named as matter. जैसे हमारे क्लाउड्स हो गए, स्टार्स, प्लांट्स, एनिमल्स वगैरह, जितनी भी ये चीज़ें हैं ना, वो सब की सब क्या है, मैटर है। और ये जो मैटर है ना, वो पांच तत्वों से भी बने हैं, जैसे air, earth, fire, sky, water. ये जो पांच, जो फाइव बेसिक एलिमेंट्स होते हैं मैटर के, जो कि पांच तत्व के थे, जिसको आपने अपने घर पे पेरेंट्स को या फिर एल्डर्स को डिस्कस करते हुए भी देखा होगा, तो वो सबके सब ये है ना एलिमेंट्स किसके हैं, मैटर। इसे क्या बनाए, मैटर बनाए। ओके, अब हमें ना मैटर को ना क्लासीफाई करना था। ओके, तो क्लासीफाई किया फिजिकल प्रॉपर्टी देख के और उसका एक केमिकल नेचर देख के। अब फिजिकल प्रॉपर्टी और केमिकल नेचर क्या है, तो जो फिजिकल प्रॉपर्टी है ना, फिजिकल प्रॉपर्टी में आता है हमारा साइज़ हो गया, शेप हो गया, उसका अपीयरेंस। ओके, जो केमिकल नेचर है उसमें आएगा रिएक्शन, उसका कंपोजिशन क्या है, वो सब एक केमिकल नेचर हो गया। अब हम पढ़ेंगे फिजिकल नेचर ऑफ मैटर कि उसका फिजिकल नेचर, मैटर का फिजिकल नेचर क्या होता है। So first point is this कि matter is made up of particles. जो हमारा मैटर है वो ना पार्टिकल से बना हुआ है। कुछ कुछ ने बोला, कुछ ने बोला कि वो जो हमारा मैटर है, जो पार्टिकल्स है ना उसके, वो ब्लॉक जैसे हो सकते हैं और सैंड जैसे भी हो सकते हैं। इतना है कि जो मैटर है ना वो पार्टिकल से बना हुआ है। ओके, और एक और बात, जो हमारा मैटर है ना, मैटर में वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है, उसके पास मास होता है और उसके पास वॉल्यूम भी होता है। अब जो मास है ना, अब स्पेस क्या होता है, स्पेस होता है जगह, जगह को हम स्पेस कहते हैं, जो कि मैटर में स्पेस होता है। मास होता है, मास मतलब होता है जो कि हम इसे केजी में लेते हैं। मास की जो ऐसा यूनिट होती है ना, उसे हम क्या किलोग्राम केजी में लेते हैं। और जो वॉल्यूम है वो वन लीटर होता है। ठीक है, वॉल्यूम का जो ऐसा यूनिट है वो क्या होता है, वन लीटर होता है। तो मैटर ना उसके पास वॉल्यूम भी होता है, मास भी होता है, वो स्पेस भी ऑक्यूपाई करता है। ओके, अब हम एक्टिविटीज़ देखेंगे। तो एक्टिविटी में है कि हंड्रेड एम एल का बीकर लिया हमने, बीकर मतलब वेसल बोलोगे आप उसको, बर्तन ले लोगे। ये आप जो एक्टिविटी है ना, जो वन पॉइंट वन वाली एक्टिविटी है, वो आप घर पे भी परफॉर्म कर सकते हो, लेकिन अपनी मम्मी से पूछ लेना, आपको डांट नहीं खानी है, ठीक है। तो इसलिए आप हंड्रेड एम एल का बीकर लीजिए, ओके। उसके बीकर में, उस वेसल में आप वाटर डालेंगे। उसमें आप क्या डालेंगे? वाटर डालेंगे। उसके बाद उसके लेवल को मार्क करेंगे, मतलब कितना आपने उस वो वाटर का जो है ना मेजरमेंट लेंगे कि वो कितना एम एल वाटर है उस बीकर पे। अब उसमें हम क्या डालेंगे? सॉल्ट या फिर हम शुगर डालेंगे। अब उसमें ना हमने अगर हम सॉल्ट डाल रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे एक सॉल्ट का एग्जाम्पल दिया हुआ है। तो अगर हम सॉल्ट मतलब होता है नमक, और जो शुगर है हमारा वो है हमारी चीनी, ठीक है। अगर हम उस पानी में हम सॉल्ट डाल सकते हो, आप शुगर डाल सकते हो, या आप घर पे परफॉर्म कर सकते हो। तो अब आप देखेंगे कि वो जो है ना वो डिसअपियर हो जाएगा, हमारी जो, जो चीनी है हमारी, जो नमक है वो डिसअपियर हो जाएगी, गायब हो जाएगी, ठीक है। जैसे एक डायग्राम है, तो अब डायग्राम को देखते हैं। जैसे ये वेसल है, अब इसमें जो वाटर है हमने उसे वाटर डाल दिया, पानी डाल दिया उसमें। उसके बाद उसको मिक्स कर देते हैं, उसमें सॉल्ट डाला गया है, सॉल्ट डाल के उसको मिक्स करते हैं, स्टर करते हैं। उस अब मिक्स करने के लिए आप स्पून भी ले सकते हो, और आप एक ग्लास रॉड है, जैसे एक ग्लास रॉड है ना थर्ड वेसल में, आप वो भी ले सकते हो। अब आप सोच रहे होगे कि जब हमने, जब हमने इसमें नमक डाला या फिर हम चीनी डालेंगे तो वो गायब कैसे हो जाती है। कभी आपने सोचा होगा, आपने देखा होगा कि जब हम पानी में नमक डालते हैं, हम उसे मिक्स करते हैं, सॉल्ट डालते हैं या फिर हम शुगर डालते हैं, तो वो डिसअपियर हो जाता है, गायब हो जाता है। तो उसका रीज़न है कि क्या होता है कि उसका रीज़न ये है, when we dissolve salt in water of the particles of salt get into spaces between the particles of water. तो इसमें क्या होता है, जो, जो सॉल्ट के पार्टिकल्स हैं, जब हम उसे मिक्स करते हैं वाटर में, तो वाटर के कुछ पार्टिकल्स होते हैं ना, उनके बीच में स्पेसेस होता है, तो उन स्पेसेस के बीच में सॉल्ट उसको अपनी जगह ले लेता है। उन वाटर के पार्टिकल्स के बीच में गैप होता है, स्पेस होता है, वो पार्टिकल्स के बीच में जो सॉल्ट के पार्टिकल्स हैं वो अपनी जगह ले लेते हैं। जैसे जब हम उसको मिक्स करते हैं इसलिए वो डिसअपियर हो जाता है, वो गायब हो जाता है। अब हम बात आती है कि पार्टिकल्स हमारे स्मॉल हैं, लार्ज, उसके साइज़ के बारे में। तो पार्टिकल्स हमारे स्मॉल होते हैं, उसके लिए क्या एक्टिविटी परफॉर्म की गई है। जैसे पहले लिया आपने दो तीन क्रिस्टल्स का पोटेशियम परमैंगनेट का, टू थ्री क्रिस्टल्स लेंगे हम पोटेशियम परमैंगनेट की, उसको हम डिसॉल्व करेंगे फिर हंड्रेड एम एल ऑफ वाटर में। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, जैसे ये डायग्राम है, उसके बाद हमें क्या करना है, पहले हमने hundred M L of hundred M L का हमने वाटर लिया, उसके बाद दो तीन क्रिस्टल्स हमने पोटेशियम परमैंगनेट के डाले, ओके, बीकर में। फिर हम क्या करेंगे, अब, अब आप देखेंगे, आप ऑब्जर्व करेंगे एक चीज़, जब पोटेशियम परमैंगनेट डालते हैं ना तो उसका कलर चेंज हो जाता है। जैसे ये डायग्राम में दिया हुआ है, है ना, जैसे ये डायग्राम में दिया हुआ है ना, ये वाला डायग्राम जो है, ये वाला, ये डायग्राम में दिया हो कि हंड्रेड ये कलर्स का चेंज हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, take out ten M L of this solution and put it into another ninety M L of clear water. अब हम क्या करेंगे, इसमें से टेन एम एल का सोल्यूशन निकालेंगे। अब यहाँ पे जो सोल्यूशन बोला गया है ना, वो क्या है, सोल्यूशन है पोटेशियम परमैंगनेट प्लस वाटर, मतलब उसको हम सोल्यूशन बोल दिया हमने कि पोटेशियम परमैंगनेट और वाटर है ना, वो सोल्यूशन, उस सोल्यूशन में से हम टेन एम एल सोल्यूशन निकालेंगे और फिर जो दूसरा बीकर है ना, उस ninety M L clear water में डाल देंगे। ये चीज़ जो है ना प्रोसेस हमारा, वो हम कई बार टाइम्स रिपीट करेंगे कि हम क्या करेंगे कि हाँ पहले तो हम उसका टेन एम एल सोल्यूशन लेंगे पोटेशियम परमैंगनेट और वाटर का, फिर उसको दूसरे बीकर में डालेंगे, दूसरे बीकर से फिर हम उसको टेन एम एल लेंगे, फिर टेन एम एल निकाल के तीसरे बीकर में डालेंगे, फिर थर्ड बीकर में से टेन एम एल लेंगे, फिर फोर्थ बीकर में डालेंगे। तो ये प्रोसेस हम बार बार रिपीट करेंगे कि जब हम ये कर रहे थे ना, ट्रांसफॉर्म कर रहे थे, इधर से उधर ट्रांसफ़र कर रहे थे सोल्यूशन को, तब हम देखेंगे कि जो हमारा जो कलर था ना, वो पहले डार्क था, जब हमने उसको ट्रांसफ़र किया था वो लाइट हो गया, फिर वो और लाइट हो गया, फिर वो और लाइट हो गया, है ना। तो अब ये क्यों हुआ? Crystals of potassium permanganate can colour a large volume of water, ठीक है, जैसे थाउजेंड लीटर। तो अब क्या है, जो हमारे पोटेशियम परमैंगनेट के जो क्रिस्टल्स है ना, वो ईजिली से स्प्रेड हो, वो उसका साइज लार्ज होता ना, तो वो इतना स्प्रेड नहीं कर पाती इतनी ईजिली, पर उसका पार्टिकल्स के साइज थोड़ा स्मॉल होता है तो वो जल्दी से स्प्रेड हो गए, है ना। तो वो जो लार्ज वॉल्यूम में वाटर है उसको वो ने कलर कर दिया, पर जब हमने उसमें से टेन एम एल निकाला तो उसका कलर थोड़ा कम हो गया, उसके जो पार्टिकल्स है ना वो ब्रेक हो जाते हैं। देखो, so we conclude that there must be billions of tiny particles. हमने क्या बताया फिर इसमें टाइनी पार्टिकल्स होते हैं इन जस्ट वन क्रिस्टल, एक क्रिस्टल में उसमें बहुत टाइनी पार्टिकल्स थे और जब हम उसे ट्रांसफ़र कर रहे थे ना एक बीकर से दूसरे बीकर, तो वो जो पार्टिकल्स है ना वो ब्रेक हो रहे थे, ठीक है। वो जो पार्टिकल्स हैं वो डिवाइड कर रहे थे, dividing themselves into smaller and smaller particles. वो डिवाइड होते जा रहे थे स्मॉलर से स्मॉलर पार्टिकल्स में, जब हमने एक बीकर से दूसरे सॉल्यूशन को दूसरे बीकर्स में ट्रांसफ़र किया, ठीक है। अब हम ये सेम एक्टिविटी है ना, हम टू एम एल ऑफ डिटॉल के साथ भी कर सकते हैं, बिल्कुल सेम एक्टिविटी आप perform two M L of Dettol लेके भी कर सकते हो। अब इसका एक है नोट कि जो पार्टिकल्स ऑफ मैटर हैं वो बहुत स्मॉल होते हैं, they are small beyond imagination, वो हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, हम उसे अपने आई से नहीं देख सकते हो आप, वो इतने स्मॉल होते हैं जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं। अब हम यहाँ पढ़ेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है, मैटर के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तो अब इसके तीन कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं।
मैटर के। अब फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है कि पार्टिकल्स होते हैं जो मैटर का, उसमें स्पेस होता है। ये मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था हमने कि जो पार्टिकल्स होते हैं मैटर के उसमें स्पेस होता है, है ना। तो अब फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स उसका यही है कि particles of matter have space between them. उनके जो मैटर में जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में जो कुछ स्पेस होता है, जिसकी वजह से हमने पहली एक्टिविटी देखी थी ना वन पॉइंट वन वाली, कि जब हमने उसमें सॉल्ट मिलाया था पानी में तो वो डिसअपियर हो गया था। क्यों डिसअपियर? क्योंकि वो जो वाटर के पार्टिकल्स हैं उनके बीच में स्पेस था, तो वो सॉल्ट का जो पार्टिकल है वो उसने उसका जगह ले लिया, जो पार्टिकल का जो गैप था उसने उसका जगह ले लिया, है ना, उस स्पेस को फिल कर दिया। ठीक है, देखिए particles of one type of matter get into the spaces between particles of the other. तो यही होता है जैसे particles of one type of matter, मतलब जैसे हमने वाटर लिया तो वाटर ले लिया, एक मैटर है उसका पार्टिकल जो है into the spaces between particles of the other, मतलब जो सॉल्ट है उसने वाटर के पार्टिकल्स की जो स्पेस थी उसे फिल कर दिया। अब उसका दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स ये था कि जो पार्टिकल्स होते हैं मैटर के वो मूव भी करते हैं, कंटिन्यूसली मूविंग भी होते हैं, वो कंटिन्यूसली मूविंग भी होते हैं। अब इसकी एक एक्टिविटी है। अब आपने देखा होगा ना, हर घर में मोस्टली एक बच्चा ऐसा होता ही है जो इधर से उधर घूमता रहता है, वो कभी मूव करता रहता है इधर से उधर। कुछ हम पेरेंट्स कुछ कुछ कहते हैं ना कि ये तो, ये बच्चा तो एक जगह बैठ ही नहीं सकता, ये इधर से उधर घूमता ही रहता है। तो वैसे कि पार्टिकल्स होते हैं, थोड़े नॉटी पार्टिकल्स होते हैं जो इधर से उधर घूमते रहते हैं, वो एक जगह बैठते ही नहीं है, घूमते रहते हैं, स्प्रेड होते रहते हैं। अब इस एक्टिविटी में क्या है, हम इंसेंस स्टिक लेंगे। इंसेंस स्टिक मतलब होता है जैसे आपने देखा होगा जो आपके पेरेंट्स वगैरह हैं, जो आपके ग्रैंड माँ, जो ग्रैंड फादर हैं, वो जो इंसेंस स्टिक, जैसे इंसेंस स्टिक मतलब इसका एग्जाम्पल हो सकता है आपका जो अगरबत्ती हुई, धूप बत्ती वगैरह हुई, ठीक है, जिसमें से फ्रेगरेंस आती है जब आप उसको जलाते हो। कि जो इंसेंस स्टिक है ना, आपको अपने क्लास के कॉर्नर पे इंसेंस स्टिक जलानी है और उसकी स्मेल जो फ्रेगरेंस है ना, आपको डिस-, थोड़ा डिस्टेंस पे जाकर देखना है कि वो जो स्मेल है, जो फ्रेगरेंस है उसकी इंसेंस स्टिक्स की, वो कितनी दूर तक आती है, है ना। आपने कभी देखा होगा अपने घरों में कि जब मंदिर में हम अगरबत्ती वगैरह को जलाते हैं तो जो, जो फ्रेगरेंस होती है, ठीक है, जो उसकी जो महक होती है ना, वो काफ़ी डिस्टेंस तक हमारे घर पे मतलब स्प्रेड हो जाती है, फैल जाती है। तो वैसे ही ये एक एक्टिविटी थी। अब जाहिर सी बात है वो फैलेगी कैसे, क्योंकि वो जो पार्टिकल्स हैं उससे ये पता चलता है जो हमारे पार्टिकल्स होते हैं मैटर के, वो स्प्रेड करते हैं, मूव करते रहते हैं इधर से उधर, इसलिए वो जो फ्रेगरेंस होती है ना वो भी स्प्रेड हो जाती है, फैल जाती है। अब हम दूसरी एक्टिविटी रीड करते हैं। इसमें क्या है, हम दो ग्लासेस लेंगे, ठीक है, दो बीकर्स लेंगे जो कि हम वाटर से फिल करेंगे। फिर कुछ ड्रॉप ब्लू और रेड इनके डालेंगे, एक में हनी डालेंगे, है ना। जब हम कुछ टाइम बाद उसमें देखेंगे ना तो जो कलर होती है ना इनकी, जो इनका जो वो जो इंक होती है ना हमारी जो रेड इंक हमने ब्लू इंक डाली थी जिस वाटर में, वो जल्दी स्प्रेड हो जाएगी, वो जल्दी उसमें इंटरमिक्स हो जाती है, ठीक है। वाटर में वो जल्दी इंटरमिक्स हो जाएगी हनी के कंपैरिजन में। जो हनी होता है ना हमारा, वो थोड़ा थिक होता है, ठीक है, हनी होता है थिक होता है, जो इंक होता है वो इतना थिक नहीं होता हनी के कंपैरिजन में, तो कोई दिक्कत नहीं, वो अपने आप मिक्स हो जाएँगे। अब एक और एक्टिविटी है यहाँ पे, अब हम उसमें क्या करेंगे, क्रिस्टल्स लिया हमने कॉपर सल्फेट का, हमने क्रिस्टल्स लिया कॉपर सल्फेट का, और पोटेशियम परमैंगनेट भी ले सकते हो आप ग्लास में। अब क्या करेंगे, एक में हॉट वाटर रखेंगे और एक में कोल्ड वाटर, एक में गर्म पानी और एक में ठंडा पानी लेंगे, और उसमें कॉपर सल्फेट या पोटेशियम परमैंगनेट सभी एक्टिविटी कर सकते हो परफॉर्म। उसके बाद क्या करेंगे, हम उसको स्टिर नहीं करेंगे उस सोल्यूशन को, है ना, उसको स्टिर नहीं करना है, आपको मिक्स नहीं करना है। अब जो क्रिस्टल्स है ना, हम उसको अलाउ करना है कि वो उसमें थोड़ा सेटल हो जाए। Settle at the bottom, allow the crystals to settle at the bottom. उसके क्रिस्टल्स को हम अलाउ करेंगे, रहने देंगे उसको, जिससे वो थोड़ा सेटलमेंट हो जाए उसका बॉटम में, ठीक है। अब उसमें हम क्या देखेंगे, जब थोड़ा टाइम पास हो जाएगा कि वो भी ना मिक्स हो जाएगी, ठीक है, वो जो क्रिस्टल्स है वो मिक्स हो जाएँगे, ठीक है। अब हम, अब देखिए, जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि जो पार्टिकल्स होते हैं ना मैटर के, वो कंटिन्यूसली मूव करते हैं। अब आप एक बात बताइए, जब आप कहते हैं ना कि हमें खाने से एनर्जी आती है, है ना, जैसे हमें खाने से एनर्जी आती है ना, खाना खाने से, वैसे ही जो हमारे मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, उनको भी एनर्जी चाहिए होती है, तो उनको इतनी एनर्जी कहाँ से मिलेगी, है ना, वो तो ऐसे मूव ही नहीं कर पाएँगे, उनके पास अगर एनर्जी नहीं होगी तो वो एनर्जी कौन सी होती है, काइनेटिक एनर्जी उनके पास मूव करने के लिए, ठीक है। वो जो एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी, जिस वजह से वो मूव करते हैं, इधर से उधर जाते हैं, बिल्कुल नोटी बच्चों की तरह, है ना, पार्टिकल्स हैं जो मैटर के। टेम्परेचर जब हम राइज करते हैं ना, जब हम टेम्परेचर इंक्रीज़ करेंगे तो जो हमारी काइनेटिक एनर्जी होती है ना वो पार्टिकल्स की ना, वो भी इंक्रीज़ हो जाती है, है ना। वो जो अगर हम, आप कभी, आपने कभी ऑब्जर्व किया होगा अपने घर में कि जब हम पानी गर्म करते हैं ना, हम जब पानी गर्म करते हैं तो अगर हम उसमें अगर चीनी या फिर जब हम सॉल्ट या फिर शुगर जब लेंगे उसमें मिक्स करेंगे ना, अगर जब हम उसे गर्म करते हैं ना वो जल्दी मिक्स हो जाता है। किसी कोल्ड वाटर में मिक्स करने के कंपैरिजन में हॉट वाटर में जो हम सॉल्ट है, जो हमारा शुगर है, वो जल्दी मिक्स हो जाता है, क्योंकि उसका टेम्परेचर इंक्रीज है, राइज है, तो उससे क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी पार्टिकल्स की इंक्रीज होती है, तो वो जल्दी स्प्रेड हो जाते हैं। ये जो जब पार्टिकल्स मूव करते हैं ना, इधर से उधर जाते हैं, अब वो क्या करते हैं, जब वो इधर से उधर जाते हैं ना, तो they do so by getting into the spaces between the particles. This intermixing of particles of two different types of matter in the ozone is called diffusion. अब देखिए कि क्या होता है, पार्टिकल्स ना एक दूसरे के स्पेसेस फिल कर देते हैं। जैसे हमने वाटर और सॉल्ट डाला तो वो सॉल्ट ने वाटर के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस था वो ले लिया था, फिल कर दिया था उसको, ठीक है, इधर से उधर जाते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसे हम डिफ्यूज़न बोलते हैं। उसको हमने एक नाम दिया है diffusion. They do so by getting into the spaces between the particles. This intermixing of particles, अब आपने इससे पिछ-, जो हमने एक्टिविटीज़ अभी रीड की थी उसमें आपने देखा होगा कि हम उसे अनडिस्टर्ब छोड़ देते हैं ना, रहने देते हैं ना, कुछ भी नहीं करते ना, उसमें फिर भी वो मिक्स हो जाती थी पार्टिकल्स एक दूसरे से, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूज़न बोलते हैं, ठीक है। और मैं एक और बार रिपीट करती हूँ, जब जो पार्टिकल्स हैं वो जो मूव करते हैं ना, उनकी एनर्जी कौन सी यूज़ होती है, काइनेटिक एनर्जी। उसमें एनर्जी कौन सी यूज़ होती है, काइनेटिक एनर्जी। वो जो पार्टिकल्स हैं वो काइनेटिक एनर्जी के अपनी एनर्जी, उस एनर्जी को यूज़ करके इधर से उधर मूव करते हैं, ओके। अब हम पढ़ेंगे जो थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स है उसका, मैटर का, पार्टिकल्स का, तो वो है particles of matter attract each other. जो उसके जो पार्टिकल्स हैं वो अट्रैक्ट भी करते हैं ईच अदर। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो तीनों कैरेक्टरिस्टिक्स हैं आप बिल्कुल अच्छे से इसको रीड कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अगर आप उसको अच्छे से फुल कॉन्सेंट्रेशन से रीड करोगे ना तो आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा, बहुत ईजी है, तो आप बहुत ही, अ, कॉन्सेंट्रेशन से अच्छे से आप रीड करो, ओके। तो अब ये जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं ना वो एक दूसरे से अट्रैक्ट भी करते हैं, अट्रैक्ट भी होते हैं। जैसे एक एक्टिविटी है यहाँ पे, इस एक्टिविटी में क्या है, ये गेम है जो कि आप अपने, अ, क्लास जो जब आप जाते हो स्कूल वगैरह उसमें आप फील्ड्स में भी खेल सकते हो इस गेम को। इस गेम में क्या है, पहले तो हमें फोर ग्रुप्स लेने हैं, हम इसमें क्या करेंगे, फोर ग्रुप्स लेंगे, ठीक है, एंड फॉर्म ह्यूमन चेन्स। अब जैसे ये डायग्राम में दिया है ना, ये जो, अ, जो ये लड़कियां हैं ना वो इधर अपने हाथ पकड़े हुए हैं, अब चेन एक ह्यूमन चेन्स बनाई हुई हैं, ठीक है। बॉयज़ भी ले सकते हो, गर्ल्स भी ले सकते हो। ऐसा अब हमें फोर ग्रुप्स बनाने हैं, ठीक है, और हम ह्यूमन चेन्स बनाएंगे। ह्यूमन चेन्स बनाने के बाद जैसे जो फर्स्ट ग्रुप होता है ना, अब फर्स्ट ग्रुप क्या करेगा, फर्स्ट ग्रुप जो है ना वो होल्ड करेगा एक दूसरे को from the back and lock arms like, जैसे ये ना इदू मिशमी डांसर्स, जैसे ये डांसर्स हैं कुछ, जैसे वो लॉक करे हैं ना, वैसे फर्स्ट ग्रुप को ऐसे ही अपने हैंड्स लॉक करने हैं, ओके, ऐसे ही लॉक करने हैं। अब सेकंड ग्रुप क्या करेगा, का सेकंड ग्रुप को क्या करना है, अपने वो हैंड्स होल्ड करेंगे बस आपने उनको क्या करना है, जब हैंडशेक करते हैं ना सेकंड ग्रुप को, वैसे ही हैंडशेक करते हैं ना, तो वैसे ही अपने हैंड्स को होल्ड करना है। और जो थर्ड ग्रुप है ना, वो क्या करेगा, वो चेन कैसे फॉर्म करेगा, बाय टचिंग फिंगर टिप्स। वो जो फिंगर टिप्स है ना, उसको यूज़ करके वो एक दूसरे को टच करके थर्ड ग्रुप ह्यूमन चेन बनाएगा। अब जो फोर्थ ग्रुप का काम है ना, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। फोर्थ ग्रुप का काम ये है कि उनको ना ये जो फर्स्ट सेकंड थर्ड जो ग्रुप्स थे ना, उनकी ह्यूमन चेन्स को ब्रेक करना है, ठीक है। तो अब आप ज़रा सोचिए कि जो फोर्थ ग्रुप है वो इन तीनों ग्रुप में सबसे ज़्यादा ईजी वो जो ह्यूमन चेन है वो किसकी ब्रेक होगी। सबसे ज़्यादा थर्ड ग्रुप जो था ना, जो सिर्फ टचिंग फिंगर टिप्स यूज़ कर रहा था, उसको होल्ड मतलब फिंगर टिप्स यूज़ कर रहा था, ग्रुप है ना, वो किसका ह्यूमन चेन ब्रेक कर पाएगा ईजिली, वो है थर्ड ग्रुप, क्योंकि वो सिर्फ फिंगर टिप्स की मदद से एक दूसरे को होल्ड करे हुए थे। कि जब हमने वो ह्यूमन चेन वाला जो गेम था ना, उसमें जो ह्यूमंस थे, जो हमने ग्रुप लिए थे गर्ल्स या बॉयज़ के, वो जो थे वो हम गर्ल्स और बॉयज़ के जगह हम सोच सकते हैं कि वो एक मैटर है पार्टिकल पार्टिकल्स, ठीक है, वो एक पार्टिकल्स हैं मैटर के। तो वैसे ही जो मैटर के पार्टिकल्स हैं ना, वो एक दूसरे को होल्ड करते हैं। और अब इसमें क्या है कि आयरन नेल्स हैं, ठीक है, इसमें क्या है, जो आयरन नेल है ना, आयरन नेल लिया है और एक पीस ऑफ चॉक लेंगे और एक रबर बैंड लेंगे, ठीक है। अब हम इसको ना ब्रेक करने की कोशिश करेंगे। अब आप जब इसको इनको ब्रेक करोगे ना, तो सबसे ईजिली क्या ब्रेक होगा, चॉक ब्रेक होगा। अब चॉक क्यों ब्रेक होगा, फिर चॉक ब्रेक होगा, फिर रबर बैंड, फिर आयरन नेल। अब जो रबर बैंड, उसके बाद पहले तो चॉक ब्रेक होगा, क्यों? क्योंकि क्या होता है, जो पार्टिकल्स होते हैं ना, अभी आप कभी इस एक्टिविटी को परफॉर्म करके देखना, आप चॉक, जो चॉक लेना, रबर बैंड लेना और एक आयरन नेल लेना, फिर आप क्या देखोगे, जो चौक है ना आपकी, वो जल्दी ब्रेक हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो उसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है ना पार्टिकल्स का, मैटर के जो पार्टिकल्स होते हैं उसका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जो उसकी होल्डिंग कैपेसिटी होती है ना, वो कम होती है रबर बैंड और आयरन नेल के कंपैरिजन में। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहाँ है पार्टिकल्स का, आयरन नेल में। ओके, अब यहाँ पे एक और एक्टिविटी है, आप इसे घर पर ट्राई कर सकते हो कि आप वाटर लोगे कंटेनर में, आप वाटर लोगे कंटेनर में और उसको कट करने की कोशिश करोगे, सरफेस ऑफ वाटर को कट करने की कोशिश करोगे, तो आप देखोगे, आप क्या ऑब्जर्व करोगे कि जो वाटर का जो सरफेस है वो कट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो उसके पार्टिकल्स का है ना, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना, उसके पार्टिकल्स का, वाटर के पार्टिकल्स से जो है ना, तो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो ज़्यादा होता है, वो ऐसे कट नहीं होगा। आप देखोगे आपके जो क्लोथ्स होते हैं आप उसे कट कर सकते हो, बट आपके जो वाटर के जो वाटर है ना, वो कभी कट नहीं हो सकता, जो क्योंकि उसके जो पार्टिकल्स है उसका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो ज़्यादा है। The above three activities, जब भी हमने एक्टिविटीज़ जो डिस्कस की थी, 1.6, 1.7, 1.8 suggest that particles of matter, matter के जो पार्टिकल्स हैं, जो उसमें ना, जो पार्टिकल्स हैं ना मैटर के, है फोर्स एक्टिंग बिटवीन देम, उनके बीच में एक फोर्स होता है, ठीक है। ये कैरेक्टरिस्टिक्स है, थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स कि में जो मैटर के पार्टिकल्स हैं उनके बीच में फोर्स होता है जो कि उनके बीच में एक्ट करता है। This force keeps the particles together, यही जो फोर्स है ना पार्टिकल्स को टुगेदर रखता है, एक साथ रखता है। और जो स्ट्रेंथ होती है ना, है ना, जो स्ट्रेंथ होती है ना कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है ना जो पार्टिकल्स का, सारे मैटर का अलग अलग होता है। जैसे हमने वो एक्टिविटी में देखा था कि चौक वाला, आयरन नेल और रबर बैंड वाला, जो चौक का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था पार्टिकल का वो कम था, इसलिए वो ब्रेक हो गई आसानी से। जो रबर बैंड था कि उससे वो थोड़ा ज़्यादा था तो वो ब्रेक हुई, बट थोड़ा चौक से थोड़ा टाइम ज़्यादा लगा उसे। और जो आयरन नेल थी वो बहुत टाइम के बाद ब्रेक हो, ब्रेक हो सकती है, है ना, क्योंकि उसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा है आयरन नेल का। वैसे जो हमारा सरफेस था वाटर का वो उसे हम कट नहीं कर सकते क्योंकि उसका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है मैटर के पार्टिकल्स का वो ज़्यादा होता है, है ना। तो उसका जो स्ट्रेंथ है of this force of attraction varies from one kind of matter to of another. जो मैटर का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो डिफर करता है, वेरिएशंस डिफ्रेंशिएट होता है one matter to another. Okay, one matter to another वो डिफ्रेंशिएट होता है। टू ऑल, आपको अगर ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया हो तो आप अपने और फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हो, जिससे उनको भी बेनिफिट मिले, उनको भी समझ में आए अच्छे से। ओके, और अगर आपको कोई डाउट हो तो आपको अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। कमेंट, आप कमेंट बॉक्स में जाके आप कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मैं और जब चैप्टर्स डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Okay, thank you.